अफ्रीका से आए तीन चीतों की मौत का मामला जब Supreme Court पहुंचा तो कोर्ट ने राजनीति से ऊपर उठकर चीतों को राजस्थान भेजने की बात कही। इससे पहले कोर्ट कुछ कहता, सरकार ने गांधी सागर अभयारण्य या मंदसौर में चीतों को रिलोकेट करने की योजना बनाई और 15 करोड़ रुपए एलोकेट भी कर दिए। चीतों को लेकर इवेंट बनाने वाली सरकार के पास कितने विशेषज्ञ हैं चीतों को लेकर, और इस इवेंट को तैयार करने वाले लोगों के पास कितना दिमाग है, इस पर Supreme Court ने लताड़ लगाई है। एक ही राज्य में सारे चीते पहुंचाकर डबल इंजन की सरकार के फायदे गिनवाने वाले क्या चीतों की मौत पर कुछ बोलेंगे? कूना में तीसरे चीते की मौत दरअसल प्रशासनिक हत्या है। केवल राजनीतिक प्रदर्शन के लिए जो भारतीय जनता पार्टी ने जमावड़ा लगाया था, जो मजमा खड़ा किया था, उस पर सवाल है। क्या सिर्फ फोटो खिंचवाने या फोटो खींचने के लिए इन चीतों को बलि चढ़ा दिया गया? क्या ये उन लोगों का दायित्व नहीं बनता है कि विदेशी चीतों की बीमारी और उनके आपसी संघर्ष से मुक्त सुरक्षित माहौल उनको दे सकें? या सिर्फ एक इवेंट के लिए ही चीते बुलाए गए थे और उनकी मौत से अब किसी का कोई लेना देना नहीं है? Bolta Hindustan पर मैं हूं आपके साथ मिर्जा शाकिर अली बेग। Supreme Court ने madhya pradesh के Kuno National Park में दो महीने के अंदर तीन अफ्रीकी चीतों की मौत पर चिंता जताई है। कोर्ट ने चीतों की सुरक्षा को देखते हुए केंद्र को राजनीति से ऊपर उठकर उन्हें राजस्थान शिफ्ट करने पर विचार करने के लिए कह दिया है। अदालत ने वन्य जीव विशेषज्ञ समिति को 15 दिन के अंदर cheetah टास्क फोर्स को सुझाव देने के निर्देश भी दिए हैं। जस्टिस बी आर गवई और जस्टिस संजय करोल की पीठ ने कहा है कि एक्सपर्ट रिपोर्ट से लगता है कि चीतों की बड़ी आबादी के लिए कूना में पर्याप्त स्थान और संसाधन नहीं है। फिर भी पीएम मोदी की अगुवाई में फोटो सेशन करवाने के लिए चीतों को जबरदस्ती madhya pradesh भेजा गया, कूना भेजा गया, ताकि एक बार फिर डबल इंजन की सरकार के फायदे गिनवाए जा सके। केंद्र सरकार अब इन्हें दूसरे पार्क या सेंचुरी में चीतों की शिफ्टिंग को करने के लिए विचार करे, कोर्ट ने साफ तौर पर इसके संकेत भी दे दिए। कोर्ट ने पूछा, आप राजस्थान में जगह की तलाश क्यों नहीं करते हैं? केवल इसलिए क्योंकि वहां पर कांग्रेस की सरकार है, विपक्ष की सरकार है, आपको अपने एजेंडे को लागू करने के लिए मौका नहीं मिलेगा। केंद्र की तरफ से पेश हुए अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल ऐश्वर्या भाटी ने कहा कि cheetah टास्क फोर्स मौत के कारणों और उन्हें दूसरी सेंचुरी में शिफ्ट करने के पहलुओं की जांच कर रही है। इस पर कोर्ट ने कहा कि हम सरकार की मंशा पर संदेह नहीं कर रहे हैं, लेकिन अखबारों में cheetah विशेषज्ञों की उन रिपोर्ट पर ध्यान न देने से चिंतित हैं जिसमें वो केंद्र को चीतों के लिए एक से ज्यादा हैबिटेट बनाने के लिए चेता रहें। गौर करने वाली बात तो यह है कि ये तमाम चिंताएं और ये तमाम रिपोर्ट Supreme Court तक तो पहुंच जाती हैं, लेकिन माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई वाली सरकार तक ये तमाम रिपोर्ट, ये चिंताएं नहीं पहुंच पाती हैं। सुनवाई के आखिर में कोर्ट ने अपनी तरफ से गठित तीन सदस्यीय एक्सपर्ट कमेटी से कहा है कि पंद्रह दिन में नेशनल टास्क फोर्स को अपने सुझाव दें ताकि वो उस पर विचार कर सके। Supreme Court ने कहा है कि जुलाई के महीने में मामले पर अगली सुनवाई होगी। कोर्ट ने यह भी कहा है कि cheetah प्रोजेक्ट देश के लिए एक अहम परियोजना है। नए अभयारण्य का चुनाव करते वक्त दलगत राजनीति से जुड़ी सोच का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। ये एक बड़ी चोट है उन सवालों के ऊपर जिसमें यह कहा जाता है कि पिछले सत्तर सालों में कुछ नहीं हुआ और हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया, और डबल इंजन की सरकार के फायदे गिनाते हुए बीजेपी शासित राज्यों में ही उन तमाम इवेंट्स को करवाया जाता है जिससे शो ऑफ का मौका मिल सके। उस पर कोर्ट ने साफ कहा है कि दलगत राजनीति से ऊपर सोचिए और फिर उस सोच का इस्तेमाल वन्य जीव संरक्षण के लिए कीजिए। करीब सत्तर साल के बाद विदेशी सरजमीन से आठ चीते भारत आए थे। नामीबिया से ये चीते भारत को तोहफे में दिए गए थे और तोहफों में से तीन चीतों की मौत हो गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सत्रह सितंबर को अपने बर्थडे पर इन्हें Kuno National Park में छोड़ा था। हाल ही में दक्षिण अफ्रीका से बारह चीतों की दूसरी खेप भी कूना लाई गई है। यानी कि कूना madhya pradesh, जहां बीजेपी की सरकार है, उसमें चीते ही चीते अब पहुंच रहे हैं। पीएम मोदी के बर्थडे पर जिन चीतों को छोड़ा गया था उनमें से तीन की मौत हो चुकी है। बिना सोच समझ के, बिना किसी एक्सपर्ट की राय लिए, सिर्फ राजनीतिक संरक्षण और राजनीतिक मंशा से चीतों की बलि चढ़ाई जा।